भाईया कहां से हुई थी शुरुवात और कहां आ गए बलकि शुरुवात हुई और अब तो शो खत्म होने का नाम ले रहा है लेकिन इस सिलसिले में कोई कहीं नहीं पहुचा है सुहागं चुडएल की बात करें है वहां निशी गंदा और दिया जो थे वो मोक्ष को और मोक्ष के लिए एक दूसरे से भीड रहे थे अब सीरियल शुरु ऐसे ही हुआ खतम होने की कादार पर है दिया मर चुकी है निशी गंदा को मोक्ष मिला नहीं है तो अब सीरियल में आगे और हो भी किना सकता है बफोर थे हैप्पी एंदिंग थाल्गान जान अब आप सब तो ये जान ही गए है कि निशी गंदा को अब सच में प्यार हो गया है मोक्ष से मोक्ष को बचाते बचाते दिया ने अपनी जान दे दी है तो वही निशी गंदा अब एक दम से अच्छी बन गई है हिमाना की वो चुडैल है लेकिन उसके अंदर अब कोई भी गलत काम करने की इच्छा नहीं है आज फिर से निशी गंदा एक हुमन की तरह सोचती है एक इंसान की तरह प्यार करने लगी है इंसान की अंटरी के बाद अब वो केवल मोख्ष को बचाना चाहती है लेकिन मोख्ष को लगता है कि निशी गंदा की वज़े से हिदिया की जान गई है इसलिए वो निशीगंधा से नफरत करता है अब निशीगंधा आप जानती है कि नफरत को प्यार में कैसे बदला जाता है यही तो आपकी परिक्षा है अब आज भले ही मोक्ष आपसे दूर भाग रहा है आपके साथ बात करने को राजी नहीं है लेकिन उसे भी जब सच का पता चलेगा कि नागिन ने ये सब कुछ किया है हिद्या की जान लेने में आपका कोई हाथ नहीं है उस वक्त मोक्ष आपका जरूर होगा वैसे परदे के पीछे का जरा ये नजारा देखते जाए जब भी क्रोमा वाले सीन करने होते हैं राउंट रॉली लगता है तो सितारे इस सीन को कैसे खत्म करते हैं परदे पर तो आपको ये केवल दो मिनिट का सीन लगेगा लेकिन इस सीन को करने में पूरा दिन भी लग जाता है अब सुहागन चुरैल शो की बात करें तो ये शो अपने आप में एक अलग शो है जिसका ट्रेट्मेंट डेली सोप से काफी अलग है ये तो अब तक आप जान ही गए होंगे एबीपी निउस रिपोर्ट